नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET AT 1 में। मैं हूँ अमृता और आज हम बात करेंगे उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती की latest update के बारे में। तो आज हम बात करेंगे हाई कोर्ट की जो latest अपडेट्स है उनके बारे में और साथ ही साथ ये जो धोखाधड़ी या जो फर्जीवाड़े की जाँच है वो एसटीएफ के द्वारा कहाँ तक पहुँची है और साथ ही साथ बात करेंगे हम वुमेन्स रिजर्वेशन की, यानी कि जो महिला आरक्षण है उसके बारे में बात करेंगे और लास्टली बात करेंगे कि नई जो डेट पड़ी थी 19 जून को उसके बारे में latest update क्या निकल कर आई है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले टॉपिक के बारे में, वो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो चयन सूची चैलेंज है सुप्रीम कोर्ट प्रकरण, उसके बारे में जो नई खबर आई है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन की सुनवाई अभी कोई डेट निश्चित नहीं की गई है और न ही अभी कोई जानकारी मिल पा रही है। इट मीन्स कि अभी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि डेट कब तक मिलेगी। Second thing is legal team लगातार इस विषय पर शासन और निदेशालय प्रयासरत हैं। यदि कोई सुनवाई के संबंध में कोई नई सूचना आती है तो यहाँ पर आपको इस चैनल पर दिया जाएगा। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की sixty seven eight hundred sixty seven की संपूर्ण चयन सूची चैलेंज लोहा सिंह पटेल मामले की आज सुनवाई में सरकार को काउंटर लगाने के लिए तीन सप्ताह और उसके बाद रीजॉइंडर लगाने के लिए दो सप्ताह का समय दिया गया था और अब उसकी सुनवाई संभवतः जुलाई के अंत में होगी। विपक्ष के अधिकार जो अधि, विपक्ष ने अधिवक्ताओं द्वारा आईए के माध्यम से याचिका पर फाइल किए गए ऑब्जेक्शन का रिप्लाई करने के लिए समय मांगा है। तो गाइज यहाँ पे आपको समझने वाली बात है कि उनहत्तर शिक्षक भर्ती के जो चयनित अभ्यर्थी थे उनके सापेक्ष में लोहा सिंह पटेल है, इन्होंने अर्जी दाखिल की थी और उसके लिए तीन सप्ताह और उसके बाद रीजॉइंडर लगने के लिए दो सप्ताह का समय दिया गया था और इसकी सुनवाई संभवतः जुलाई के अंत में होगी। तो ये है आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट्स। नेक्स्ट टॉपिक है जिस पे हम डिस्कशन करेंगे वो है एसटीएफ की जांच। तो आपको पता होगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कई सारे ऐसे गुर्गे थे और कई सारे ऐसे सरगना थे और कई सारे ऐसे अभ्यर्थी थे जो फर्जीवाड़े में पकड़े गए थे और इस फर्जीवाड़ा है उसकी जो जाँच थी वो एसटीएफ को सौंप दी सौंप दी गई थी। तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती सरगना को कस्टडी रिमांड पर लेगी। तो एसटीएफ जो है अब रिमांड पर लेगी उन सभी सरगनाओं को जो इस फर्जीवाड़े में लिप्त हैं। शिक्षक भर्ती फर्जीवाड़ा करने वाले गिरोह के सरगना डॉक्टर के एल पटेल को एसटीएफ अब कस्टडी रिमांड पर लेगी। कोर्ट से रिमांड पर लाकर कोर्ट से रिमांड पर लेकर उससे पूछताछ होगी ताकि गिरोह के दूसरे सदस्यों के बारे में और जानकारी जुटाई जा सके। अब आपको जस्ट सोचना होगा कि जब ये लोग किस तरीके से अपना जाल फैलाते हैं, जब भी कोई वैकेंसी आती है तो ये सारे कैंडिडेट्स, ये जिन भी बच्चों ने ये फॉर्म अप्लाई किया होता है, ये सारे सरगना उनके कांटेक्ट में बने रहते हैं और फिर जैसे ही पता चलता है कि इस अभ्यर्थी ने इस जगह फॉर्म डाला है, वैसे उसके कांटेक्ट में आकर उससे अपनी बातों में फंसा कर उससे पैसे ले लेते हैं और उसके बाद किसी भी तरीके से पेपर लीक करवा के आंसर की उनके द्वारा व्हाट्सएप पे नए नंबर में पहुंचा दी जाती है, जिससे किसी को कुछ भी खबर ना हो।
अब कोर्ट कोर्ट में रिमांड पर लेकर जो सारे अभ्यर्थी थे, जो इस तरीके से पाए गए थे फर्जीवाड़े में, रिमांड पर लेकर उनसे पूछताछ होगी। और सरगना के कब्जे में मिली डायरी, जो डायरी थी सरगना के पास मिली थी, उसमें कई सारे ऐसे अभ्यर्थी थे और लोग थे जिनके नाम वहाँ पर दर्ज थे। अब एसटीएफ उन्हीं लोगों के बारे में पता लगाने में जुट गई है। और जो के एल पटेल को रिमांड में लेने की तैयारी कर रही है एसटीएफ, जब के एल पटेल को रिमांड में लिया जाएगा तो उनसे कई सारे पूछताछ करी जाएगी और कई सारे नए नाम निकल कर आएँगे इस भर्ती के फर्जीवाड़े में। अभी आपको देखना है कि कौन कौन से और जो नए महारथी हैं वो यहाँ से निकल कर आते हैं। तो गिरोह से जुड़े कई अन्य संदिग्ध लोगों के मोबाइल नंबर सर्विलांस पर लगा दिए गए हैं। ज़्यादातर की लोकेशन जो है वो ज़िले के बाहर ही मिल रही है और उनके मोबाइल की जो लोकेशन है लगातार बदलती बदलती भी जा रही है। It means कि जो मोबाइल है, जो मोबाइल नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड हुआ था, डायरी में पाया गया था, उसे कोई पर्सन है वो यूज़ कर रहा है, उनकी मूवमेंट यहाँ से वहाँ हो रही है। अब एसटीएफ की एसटीएफ अफसरों का दावा है कि स्कूल प्रबंधक डॉक्टर के एल पटेल के संपर्क में ऐसे कई लोग भी थे, उनकी जो जो गलत गतिविधियाँ थी उनमें मदद करते थे। यानी कि जब के एल पटेल जो स्कूल के प्रबंधक थे, जब भी उनके सेंटर में कभी एग्ज़ाम होता था तो उनकी जो गलत गतिविधियाँ थी, यानी कि पेपर लीक करवाना या आंसर की बांट देना या फिर बच्चों को पैसे देकर उन्हें आंसर्स बताना, सॉल्वर उनके पास भेजना, इस तरह की गलत एक्टिविटीज़ में कई सारे ऐसे लोग थे जो उनका साथ देंगे। स्पेशली एक इंसान का काम तो है नहीं। तो यहाँ पर कई सारा जो है गैंग आपको दिखाई देगा कैसे। एक तो पेपर वो जो पेपर लीक करवाता है, अगर आपका वो नीचे का कोई बंदा है, कोई चपरासी है या कोई ऑफिसर है, कौन है वो। सेकेंड थिंग is कि जो पेपर लीक करवा रहे हो, पेपर ट्रांसफ़र कौन कर रहा है। थर्ड थिंग is कि जो पेपर ट्रांसफ़र हुआ है उसे सॉल्व कौन कर रहा है, तो यहाँ पे सॉल्वर की भी इंपॉर्टेंट भूमिका है। और लास्ट थिंग is कि जब पेपर सॉल्व हो जा रहा है तो उसके बाद किन किन लोगों को पहुंचाना है, ये भी काम जो है एक, एक अलग अलग बंदा करता है। तो यहाँ पे काम किसी एक बंदे का नहीं है, यहाँ पे कई सारे लोग हैं जिनका नाम यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो जब के एल पटेल को रिमांड में लिया जाएगा, फिर एस टी एफ उनसे पूछताछ करेगी कि कौन कौन लोग हैं जिस जो इस फर्जीवाड़े में पाए गए थे। चलिए बात करते हैं हम नेक्स्ट पे। गाइस, ये जो फर्जीवाड़ा आपने देखा जिसके बारे में हम भी बात कर रहे थे, ये चीज़ें आपको तुरंत शायद ना देखने को मिले, लेकिन आगे चलकर जैसे जैसे जांच प्रक्रिया बढ़ेगी तब आपको यहाँ से कई सारी ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो निकल कर आएंगी। बड़े-बड़े लोगों के नाम, बड़े-बड़े अधिकारियों के, नेताओं के नाम निकल कर आएंगे। तो ये अभी थोड़ा सा बहुत ही क्रिटिकल टाइम पीरियड चल रहा है, क्योंकि जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनको ऐसा लगता है कि हमारी मतलब चयन सूची में हमारा नाम था तो अब तक हमें जॉब मिल गई होती, और जो अचयनित बच्चे हैं उनको ऐसा लगता है कि आ, हम सेलेक्टेड नहीं हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। गाइस, कई सारे ऐसे चयनित अभ्यर्थी हैं जिनका मानना ये है कि जांच होनी चाहिए और पूरे तरीके से जांच जब हो जाए तब बच्चे संतुष्ट होकर जॉब करें, क्योंकि आ, कोई भी अगर एक ऐसा अभ्यर्थी जो सच्चा हिंदुस्तानी है तो या सच्चा इंसान है या इस देश का सच्चा नागरिक है, तो हमेशा यही सोचेगा कि जो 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 बंदे पैसे देकर या जो अभ्यर्थी पैसे देकर स्कूल में ज्वाइनिंग ले रहे हैं वो बिल्कुल भी ना लें।
क्योंकि इससे हमारे देश के बच्चों का भविष्य खराब होगा और बच्चों का भविष्य खराब होगा तो हमारे देश का भी भविष्य खराब होगा। तो इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। देखिए, एक और फर्जीवाड़े की खबर निकल कर आई है कि अमेठी में फर्जी कागजात के सहारे नौकरी करने वाले शिक्षिका आरती गिरफ़्तार। तो ये अमेठी के हवाले से खबर निकल कर आ रही है कि आरती उर्फ़ आकृति उर्फ़ अन्नू निकली अमेठी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में फर्जी तरीके से शिक्षिका की नौकरी करने वाली अनामिका शुक्ला। अनामिका शुक्ला बहुत फ़ेमस नाम था। आपने देखा था कि कई अलग अलग ज़िलों में एक एक ही लड़की अलग अलग नाम लेकर जॉब कर रही थी। ठीक है, नियुक्ति पा रखी थी उन्होंने शिक्षिका के तौर पर। तो उनके कई सारे नाम थे, आरती, आकृति, अन्नू, कई सारे नाम थे और शिक्षिका के तौर पर वहाँ पे वो जॉब भी कर रही थी। तो कन्नौज कन्नौज ज़िले की मूल निवासी आरती मैनपुरी की निवासी थी और बन ज़िले में नौकरी कर रही थी। तो पुलिस ने बुधवार सुबह फर्जी कागजात के सहारे नौकरी करने वाली आरती को शहर के बस स्टेशन के करीब से गिरफ़्तार कर लिया है और एसटीएफ द्वारा पकड़ा गया मास्टरमाइंड पुष्पेंद्र ने आरती को नौकरी दिलाई थी, ये भी यहाँ से कंफर्म हो गया है। अब पुलिस ने पुष्पेंद्र को और जो है आपकी अनामिका शुक्ला है, उन्हें पकड़ लिया है और उनके, उनसे अब पूछताछ करी जा रही है। अब देखा जाएगा कि और कौन लोग हैं जो इस फर्जीवाड़े में लिप्त हैं और उन सबको भी रिमांड में लेकर उनसे पूछताछ करी जाएगी और जितने भी लोग इस फर्जीवाड़े में पाए गए हैं, उन सबको रिमांड में लेकर उनको सजा दी जाएगी। अब जो है बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव मामला है क्योंकि कई सारे ऐसे हमने पहले भी ये चीज़ डिस्कस करी थी कि जब हमारे देश का संविधान बना था तो कुछ ऐसे रूल्स थे जो सर्टन पीपल के लिए, जो सर्टन ग्रुप्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल थे। लेकिन अब ये क्या था कि कुछ लोग कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनको लगता है कि ये हमारे अधिकारों का हनन है। ठीक है ना? तो यहाँ पे भी आज हम एक ऐसा चीज़ है जो जिसे डिस्कस करने जा रहे हैं कि महिला आरक्षण। महिला आरक्षण आप किसी भी जॉब में जाएँ, रेलवे में जाते हैं, आप मेडिकल में जाते हैं या और भी किसी फ़ील्ड में जाते हैं तो वहाँ पर आपको रिजर्वेशन मिलती है। लेकिन उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में महिला आरक्षण नहीं मिला है तो 20 परसेंट क्षैतिज आरक्षण को लेकर के महिलाओं ने आवाज़ उठाई है। तो महिला आरक्षण पर हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने सहायक शिक्षक के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पदों पर मामले में महिलाओं के लिए 20 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण पर राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। अदालत ने प्रदेश सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए दो सप्ताह का समय दिया है। इसके बाद याची पक्ष को एक सप्ताह में प्रत्युत्तर दाखिल करना होगा और न्यायमूर्ति मनीष कुमार को एकल पीठ ने यह आदेश मीना कुशवाहा व अन्य याची पर किया है।
याची ने, याचिका ने सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा की चयन सूची को चुनौती दी गई, दी है और याची ने कहा, याचिका में कहा गया है कि राज्य सरकार ने 30 अगस्त 1999 को और 22 अगस्त 2001 को शासनादेश जारी कर राज्य के अधीन पदों पर सीधी भर्ती में महिलाओं के लिए 20 प्रतिशत क्षैतिज क्षैतिज आरक्षण का प्रावधान किया था। इसके बाद भी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में इसका कोई प्रावधान नहीं किया गया, जो राज्य सरकार के शासनादेश का उल्लंघन है। तो बहुत बड़ी बात कही गई है यहाँ याची द्वारा। और याचिका में मेंशन भी है कि 2022 अगस्त 2001 को शासनादेश में ये उल्लिखित था कि महिलाओं के लिए 20 परसेंट क्षैतिज आरक्षण मिलना चाहिए। और अगर ये राज्य के राज्य में, राज्य के रूल्स में जब ये चीज़ मेंशन है तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ये रूल अप्लाई क्यों नहीं हुआ और यहाँ पर महिलाओं को 20 परसेंट आरक्षण क्यों नहीं मिला? तो ये सारी चीज़ें हैं। ये जो जो महिलाओं को आरक्षण की बात है गाइस, तो कई सारे गवर्नमेंट जॉब्स में आपने देखा होगा आरक्षण मिलते हुए, पर इस भर्ती में नहीं मिला, इसलिए यहाँ पर महिलाओं ने आवाज़ उठाई है। मीना कुमारी और अन्य ने याचिका दायर की है बीस परसेंट आरक्षण के लिए। लास्ट है आपका कि तारीख 19 जून को सुप्रीम कोर्ट की कॉज लिस्ट जारी करनी थी, सरकार की मॉडिफिकेशन अपील 19 को भी लिस्टेड नहीं हुई। माननीय सुप्रीम कोर्ट को 19 जून को डेली कॉज लिस्ट आ गई थी और जिसमें मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन लिस्ट नहीं मेंशन हुई। तो माननीय जस्टिस यू यू ललित और माननीय justice Vineet Sharan virtual court number two में बैठेंगे। तो ये थी आपकी latest update इस भर्ती को लेकर के। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आती है तो चैनल को प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें, जिससे आप हमारे द्वारा latest update को अपने चैनल पर देख सकते हैं। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.